नमस्कार, बिगाट में आपका स्वागत है आज हम आम की फसल से संबंदित जानकारी के बारे में चर्चा करेंगी आज का विशय है आम के फलों एवं फूलों को पाउडरी मिल्डियों, एंफिर्टनॉस एवं हॉपर कीट के आपकरमण से कैसे बचाएं चलिए जानते हैं हॉपर कीट के बारे में बहुर आने के बाद आम की फसल में हॉपर कीट लगने का खतरा रहता है यह कीट पत्तियों और बहुर से रस चूचता है जिसके परणाम से रूप फल ही लग पाते हैं और उपज कम हो जाती है हॉपर कीट से बचने के लिए आप कॉनफिडोर, टाटा मेडा या फिर एड्मायर जैसे कीट नाशकों का उपयोग कर सकते हैं दिये वै कीट नाशकों का उपयोग आप इस प्रेयर से करें तो बहतर पढ़ना मिलेंगे चलिए अब जानते हैं पाउडरी मिल्डियों और एंथरकनोस के बारे में यह बिमारियां अधिक नमी वाले शेत्रों में होती हैं इनका असर पत्तियों, शाखाओं और फूलों जैसे मुलाइन भागों पर होता है इसके असर से फूल सूप कर गिर जाते हैं और उपज कम हो जाती है इन बिमारियों से बचने के लिए आप कॉन्टेस्ट प्लस या हेक्टोकन प्लस का इस्तमाल कर सकते हैं और आपको सब प्रतिशत पढ़नाम मिलेंगे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो क्रिप्या लाइक करें शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद